नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दीप्ति द्विवेदी। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं लगातार बढ़ रहे वायु प्रदूषण को लेकर। दरअसल कुछ दिन पहले अगर हम बीते हफ्ते की बात करें तो बारिश होने के बाद से जो है हरियाणा, दिल्ली, दिल्ली एनसीआर इन तमाम जगहों पर प्रदूषण से लोगों ने राहत की सांस ली थी। लेकिन दिवाली का त्यौहार जब रविवार को रात में जब लोगों ने पटाखे फोड़े दिवाली के त्यौहार पर, तो प्रदूषण का स्तर जो है अब और भी खतरनाक श्रेणी में पहुंच गया है। ऐसे में लोगों को जो है काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आंखों में जलन, सांस लेने में दिक्कत, दमा और अस्थमा के जो मरीज़ हैं उनके लिए ये वक्त, ये दौर जो है बेहद ख़तरनाक है। दिवाली के अगले ही दिन हरियाणा में वायु प्रदूषण के स्तर में जो है चार गुना बढ़ोतरी दर्ज की गई है। बीते शुक्रवार को ही बारिश ने जो है राहत लोगों को दी थी, लेकिन रविवार को जब दिवाली के वक्त पटाखे फोड़े गए उसके बाद जो है अब एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बहुत हाई चला गया है। बारिश के बाद से जो है हंड्रेड तक आ गया था और हंड्रेड से कम भी कुछ जगहों पर रहा, जो कि बेहद शुद्ध वातावरण कह सकते हैं कि शुद्ध वातावरण में हम रह रहे थे। लेकिन अब ये वायु की जो गुणवत्ता है बहुत ज़्यादा ख़तरनाक श्रेणी में, पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक श्रेणी में पहुंच चुकी है। आपको बता दें, दिवाली की रात हुई आतिशबाजी से जो है राज्य के बारह शहरों का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो तीन सौ के पार चला गया है हरियाणा में, जबकि शनिवार को जो है राज्य के किसी भी शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स दो सौ के पार नहीं था। और सोमवार को रोहतक में आपको बता दें तीन सौ तिरासी हरियाणा का सबसे प्रदूषित शहर जो है रोहतक दर्ज किया गया बीते सोमवार को। हरियाणा हरियाणा प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने माना है कि दिवाली के बाद प्रदूषण बढ़ने की बड़ी वजह जो है आतिशबाजी रही है। राज्य में पटाखे फोड़ने की अनुमति रात आठ बजे से दस बजे तक थी, लेकिन राज्य के अधिकांश शहरों में आतिशबाजी जो है वो शाम से शुरू हो, हुई थी और देर रात तक होती रही। इससे रात नौ बजे के बाद जो है वायु प्रदूषण में बढ़ोतरी शुरू हो गई।